आरेस मेंस 2023 को पोस्टमन करवाने के मांग लगातार तूल पकड़ दीजा रही है आज तीसे दिन रास्तान यूनिशिटी के गैट पर अभयति जो है वो लगातार धन्य परतने से बैटे हैं और छे अभयतियों ने भूगताल की चेटाउंदी कर रात से ही बैट गए थे तीन की तेविद भी ज्यादा खराब बताई जा रही है हालांकि इनका इलाजस चल रहा है लेकिन तेविद खराब हुई है इनकी यहां पर भीड़तियों की जो भूगताल बैटे थे और हातों में बैनर और जो आर्पीसी द्वारा जारी किये एक्जाम डेट थे उनको भी आप तेवाम बढ़तियों है वह बैटे हमें हालांकि संख्या जुरू कम है लेकिन इनका जज़बा और जुनून जो है वह लगातार बरकरार है यह देखिए यहां पर बूगताल बैटे हैं उनसे बात करने कोशिश करते हैं कि आखिर में क्या है सर्थ पहले बात तो बूगताल तक आस्वसन नहीं दिया है कि हम आपकी मांग को सुन रहे हैं और आपकी मांग के अंदरकारिय कर रहे हैं लेकिन हम यह चाते हैं कि जल्द से जल्द आरिस में इसका पॉस्पूंड का लेटर आना चाहिए तब ही कुछ हमारे को मलबरात मिल सकती है तब तक हमारा अंसन भी जारी रहेगा अब यहां तक की सूचना पहुंची यह नहीं पहुंची देखो सरकार के सूचना पहुंचाने का काम आपका है हम मीडियम के मादियम से अपनी बात को रख रहे हैं सरकार के सामने और अभी तक सरकार की तरफ से हमारे पास कोई भी मिलने नहीं आया है कि हम आ आपकी मांग पे काम करे हैं या आपको पोस्पंड होएगा या नहीं होएगा हमें अभी तक इसमें कोई इस प्रश्टा नहीं है दो डेलिगेशन से मिल चुके हैं दिया को मैंसे मिलने की बात कही थी पहले और प्रेम्शन बेरवाड इप्टी सिया में उनसे बात कुई थी क्या पूरा समीकन रहा क्या सगबात चीत हुई सच यसा कि हम बता चुके हैं पहले भी कई बार कि जितने बार हमारा डेलिगेशन गया उनकी तरफ से सिर्फ हमें आश्वाशन ही दिया गया है और जबकी एग्जाम हमारे 27 और 28 तारीक होने वाला है दस दिन या 12 दिन से कम दिन का समय बचा है और हमें सिर्फ आश्वाशन ही मिल रहा है और हम बार बार सरकार से यही मांग कर रहे हैं कि हमारा जल से जल जो है एक्जाम पोस्पून का लेटर आए क्योंकि हमें समय कम दिया गया है समय कम की मांग थे इसलिए हम अभी धरना प्रदेशन करने हैं वरना हमें प्री में समय उचित समय दिया गया था तो हम प्री के जब दी थिए और जब 21 में थी उन्होंने 5 में दी तो ऐसी क्या कारण हुआ ऐसा क्या रिफॉर्म्स नोंने लाए जो इनको तीन महीने में एक्जाम कराने की जल्दी हुई और क्या सरकार यह में लिखित में आश्वाशन दे सकती है क्या आगे से जब भी जो आएगी वेकेंसी या केलेंडर जारी होगा हमारे जो मांगे हैं उनके अनुसार काम किया जाएगा सरकार के मुद्दे यही थे चातर जो इनके परेशान थे पेपर लिख से परेशान थे और वह तुमान सरकार भी इस पर कुछ काम नहीं कर रही है लगातार बढ़ती जो है मुद्दों को लेकर यहां पर बात की जा रही है सासली अधिगारी जो पतार है बहुत चुपी साथे हैं ऐसे में कई ना कहीं यह साफ हो जाता है कि जो अब्रती वो लगातार अपनी मांग बढ़ी गए सर कहां क्या नाम आपका मुकेश नाम मेरा कब से बैठे हैं सर बूगरताल में कल नाइट में खाया था खाना में अभी क्या दिक्कत हो यह अब को थोड़ी तब थोड़ी जबो रहा है ज़ए नहीं क्यों हमारे को समय दो हम प्रिपास करके आए हैं हम पढ़ के पास प्रिफास किया है तो में भी सक्शियस होंगे मैंने खुद मेंज की तःरी कर रहा हूँ मैं कोचिंग जोन कर रखी है तो मैंने दस अक्टूबर को प्रिकी date किलियर औरे क्लियर पहले मैं कोचिंग जोइन कर ली तक मेरा सलेबस कोचिंग वालों नहीं करवाया तो जब में रियूजन करने का टाइम बहुत टाइम कम है तो पहले के जो आरे सुए उसमें दस मैने आठ मैने अभी दो-तिन दिन दिन पहले भी जारी किया गया कलेंडर उसके अंदर तो सिफसे सरकार बनाई है तो हमारी विदार्तियों कि तो सुने कम से कम और यह हम्हारे नहीं हैं मांग रहे हैं हमें hyनों जो है नहीं हांसिल करेंगे लेकिन सरकार जो है इनकी मांगों पर मानने को fairly रही है लगातार अपने जो यह सबसे बड़ी बात यह है कि पिछले एक महिने से लगातार यह विरोध परदसन कर रहा है पॉस्ट पॉर्ण करवाने की मांग को लेकर विबिन तरीके से विरोध दर्च करा रहा है सब्सक्राइब लेकिन बावजुद इसके यहां पर उनकी मांगे नहीं मानी जा रही है सर कहां से आए आप जालोर से निवासी हूं और मैं लंबे टाइम से पढ़ रहा हूं और असारनक इन्हों ने प्रिलेम्स एक्जाम करवाने से 20 दिन बाए डैट दे प्रिलेंस कॉलिफ जैसी सरकार मुदों में हमारे स्टूरेंट के मुदों पर ही आया है न क्या कहां कि आर्पीस ही बंग कर लेंगे ऐसे ऐसे तत्य दिये जो को हमें भरोसा है सवेदानी बॉड यह भी भंग नहीं हो रहा है लेकिन उन्होंने ऐसे दावा कर दिया लोग आ गए बोड दे दिय और उनका सारे टूइट देखा दे वीडियो आपने देख लिया प्ले लिस्ट में क्या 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 रहे लेकिन हमारी जन्वन मांग है कि उस सरकार आये तब से आपको डेलिकेशन आपसे मिल रहे है क्योंकि छुनाव जीत के आये महीना डेल महीना हुआ है तो हमारी मांग मह सरीर में कमजोरी आएगी कुछ और दिकते भी होंगी वैसे भी आ रहे है भूग से आदमी नहीं मरता है मैंडल टॉर्सर होता है मांची रूप से वह स्ट्रेस में इतना आता कि रोजी रोटी उसको सब दिखती है सामने से अब मुझे मेरा फीशुर दिख रहा है ना मैं दिव्यां कैटी के रिशा तो मुझे फीशुर देख र मैं ने प्रिलेश पड़ लेकिन मैंज कम से कम चे महीने मांगता है इक साल पहले निकालती है मफीश्य अभी इनकी सरकार जीतके है सार शैंप दावें यह इनकी फिर उन्हों ने कर दिया है यू पीशिए पांथ साल में 3 श्याल ने मात्र 5 एक्जाम करा शुकत सर एक शाल पहले दोजार पच्छीश का भी जारी कर दिया है अगस्त में मैंच से मार्स में परलेम से बताओ सर अप्रेल मई जून जुलाई अगस्त सेप्टमर अक्टरवर साथ महीने दिये सर वो क्या है क्यों दे रहे फिर अपन इतनी जल्द बाजी में क्यों और एक वंडे एक जाम ह होता है उसमें सिर्फ ऑपजेट होता है सर उसमें सिरफ दस महीने का टाइम दिया अभी वीदी रख्षक साहए खान अभियंता इनमें दो श्यार एक जाम चार दिन पहले लाए तो हमारी अंदर की भावना निकल रही है अगर यह नहीं मान रहे हैं तो हम अल्टीमेंट डे इमांदारी से हमारा ट्रांसपेरेंसी काम कराना साता है राजस्तान में ऐसे नहीं होता सर हड़ दर्मीता इमांदारी फरक होता है और हम सामुई घरताल पर बैठ जाएंगे डिसिजन लेके फिर आप हाथ पाव आपका ही फुले हमारा फुले हम परिवार छोड़ दिया हम उसकी कैसी ट्रिकोर्ट नहीं मिलती है आप तीन महीने एक जाम लह रहे हो उसका एक राइटर होता है वह एक महीने पहले तियार किया जाता है कि तू दिरिजिशन चे निचले लेवल का आता है तो हमारा राइटिंग तू करना उसको मेंडरली प्रिपेर करना पड़ता है तब जाके बिलाइट लडगा अपनी माक्ष ले आता है सर ऐसे नहीं होता है इमानदरी इमानदरी होती है अड़दर्मी तर चोड़ दीजिए आप तो राजा के समान बैटे पड़ों पर और हम आपके ब्रोसे कर रहे हैं कि आसार सिता लग गए ती उससमें कोई सरकान नह परसों से बूग अब बैठा बैठार है कि ना पाने की चाहा है तो किसी को ना खूने का डर है तमाम दिवांग के टेगिरी से आने वाला अभियरती भी नहीं अपनी पीड़ा बताई है कि वो परसों से भूग अताल बैठे हैं लेकिन अभी तक सरकार के नुमाइंदे की तरफ से कोई भी तरफ से एक पहल नहीं और हमारी इनकी मांगों को जो है लगातार पुर्दोर कोशिस करने के बाद भी अगर नहीं होती है तो पुरी आम्रा नंसन पे बैठने की चदों दे दी है सर कहां से आये हैं आप क्या नाम आपका मैं सर सवाई मादूपूर से आया हूँ मेरा नाम विकास विधूडी है और मैं सरकार से यह पूछना जाता हूँ कि जब सरकार के सत्ताधरी एमेलियों ने 40-50 एमेलियों ने अपने लेटर पेड़ पे लिखे दे दिया कि विध्यारतियों की बात तर्क संगत है विध्यारतियों को नयाई मिलना चाहिए जो गौर्मेंट टेमपलों ये जिन्नोंने चुनावी डूटी दी और बीजेपी सरकार को जिताया उनको नयाई मिलना चाहिए लेकिन सरकार की हटदर्मिता देखो कि हम तीन दिन हो गए हमारे नोजवान करांतिकारी साती भूग के प्यासे रात के कोरे में ओस से भीगी हुई रजाईयों में यहां बेठे हैं ठंड में सिकुड रहे हैं लेकिन सरकार का कोई प् पोस्टन का मामला चला तो बीजेपी के सारे निताओं ने ट्वीटर पर ट्रीट किया और विध्यारतियों की आवाज उठाई चाहे वो सतीष पूनिया जी हो डॉक्तर किरोडी लाल जी हो राजेंदर राठोड जी हो चाहे वसंद्राजी हो सबने विध्यारतियों के अगर हमारी मांगे नहीं मानी जा रही हैं अगर हमारी मांगे नहीं मानी जाएगी तो हम आगामी रूप से आगामी दिनों में बहुत बड़ा कदम उठाएंगे जिसको सरकार को भुगतना पड़ेगा चेताउनी के रूप में हम धरने पर बेटेंगे हमारे कुछ साथी बेटें कुछी देर में लगबग दो गंटो बाद हमारी महिला साथी जो भी है यहाँ पर दस से पंदरा की स्टूडेंट तादाद में वो यहाँ धरने पर बेटेगी और आमरन अंसन करेगी और जिसकी जिम्मेदारी सरकार की होग जो RPSC का pattern रहा कि कभी भी जो समय दिया जाता था प्रिलिम्स और मेंस के बीच में वो 11 महिने, 8 महिने, 7 महिने होता था अगर अब तक का सबसे कम समय दिया गया है तो 2021 में 5 महिने दिया गया है हम कह रहे हैं कि हमें वो ही समय दिला दीजिए और मुख्यमंत्री जी कहते हैं कि हमने विध्यारतियों को 98 डेज का टाइम दे दिया है मुख्यमंत्री जी प्रिलिम्स और RS के मेंस के बीच में 98 डेज का टाइम परियाप्त नहीं है तीस सब्जेक्ट हैं, नीचे से धेर लगाते हैं तो यहां तक आ जाते हैं इसलिए हमारी मांग है सवेदन सिल सरकार से और फिर में निवेदन करना चाता हूँ सरकार से आला नेताओं से कि जब 40 नेताओं ने लेटर पेड़ पे लिखे दे दिया केबिनेट मंत्री डॉक्टर किरोली लाल जी कहते हैं कि विध्यारतियों के बात तरक संगत है सब्सक्राइब करना चाता हूँ अगर आज हमारी कोई बात उठाइरा तो लोक्तंतर का चोथा इस्तम जो आज जिन्दा है मैं आप सब से निवेदन करना चाता हूँ कि इसी सरकार से और इसी सरकार के आला नेताओं से इनसे पूछिए कि जब आपने 40 से 50 MLS ने आपने लेटर पेड़ पे लिखके दे दिया आप सभी केबिनेट मंत्री यह कह रहे हैं कि विद्धारतियों के बात तर्क संगत है तो आखिर इस बात को नकारा क्यों हो जा रहा है सबसे बड़ा सवाल आप मीडिया के बंदूं को इन नेताओं से करना चाहिए तमाम जो चाहतर हैं वो लगातार जिसमें गोर्वन सर्मेंट भी हैं और दोग सब्सक्राइब चुनाओं आने वाले हैं लास्ट जो आपकी मांग है वो क्या है अभी तो तत्काल मांग तो यह है कि पोश्ट पॉन किया जाए और आरिपेसी में सुधार करो क्योंकि देखो आरिपेसी असी नंबर देके कोपरेटिव इस्पेक्टर मना रही है इसका मतलब असी नंबर इसलिए दे रही है कि उस लड़कियों को अंदर लेना है अभी यह चैर्में जा रहा है अगस्त में यह तो अगर उसमें ज्ञबना रहा है अगर उसमें ज्मता होती तो उसका मतलब भश्टाचार फूट चल रहा है इस अखने है पर प्रशाजार के अरोप लगाये हैं, उनने कहाए कि चेर्मेन जो है अगस्त में कारेकार पूरा होने वाला है, उनसे पहले ही वो चाहते हैं कि एक इंटर्व्यूर कर लूँ और मैं कहीं कहीं पैसे लेने की बात यहाँ पर कहीं गई है, तो कहीं न कहीं साब हो जाता है कि आर पीएक्जाम आचार और पीटी आई की वर्ति के एक्जाम जो ती वो करवाई दी है साजनुरी को लेकिन अब आरपीची सहा रहा था कि कोई छूक ना हो क्योंकि ज़्लो सलकार में भी आरपीशी लगातार विवादों नहीं रहा है ऐसे इन अभियट्टियों का जुम आ करतु कि मांग है वो एक आरेस मेंस को पोस्टोन करने की है तीन मेने का समय अत्रिक्त मांगा जा रहा है कैमरा पसंद रमाकांद व्यास के साथ संधी पगरवाल तनगरी मीडिया जैपूर